कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC e pathshala classes को और करें अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं अध्याय दस उद्योग में। देखिए, अभी यूट्यूब पर इकोनॉमिक सर्वे के वीडियो काफी लेट अपलोड हो रहे हैं। लास्ट वीडियो इकोनॉमिक सर्वे का अगस्त के महीने में आया था। लेटेस्ट वीडियो अध्याय दस उद्योग वाला टॉपिक अभी सितंबर के महीने में अपलोड हो रहा है। वीडियो लेट अपलोड क्यों हो रहा है उसका भी अपने एक रीजन है, आप आगे आप लोगों से डिस्कस करूंगा। इकोनॉमिक सर्वे में टोटल 16 चैप्टर है, टोटल 16 चैप्टर है, जिसमें से आज की डेट में आप लोगों के 10 चैप्टर कंप्लीट हो जाएंगे। जो बचे हुए जो 6 चैप्टर है, सितंबर के बाद जो अगला महीना आएगा अक्टूबर का महीना, उस अक्टूबर के महीने में बचे हुए 6 चैप्टर भी जल्द से जल्द आप लोगों को मैं कंप्लीट करा दूंगा। यूट्यूब पर जल्द ही उसके वीडियो भी आ जाएंगे। वीडियो लेट अपलोड हो रहा है उसका रीजन ये है कि एक्चुअली में मैं एक नए प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहा हूं, जिसके कारण मैं टाइम शेड्यूल थोड़ा सा बिजी हो गया है। अब ये जो नया प्रोजेक्ट है ये आप ही लोगों से रिलेटेड है। प्रोजेक्ट क्या है जल्द ही आपके सामने इसको अनाउंसमेंट करूंगा। मैंने एक चीज ऑब्जर्व किया है कि आप में से बहुत से स्टूडेंट जो इस CGPSC e-pathshala के वीडियोस को देखते तो है, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करके रखे हैं। तो ऐसे अगर स्टूडेंट होंगे तो प्लीज थोड़ा सा समय निकाल करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया कीजिए, और तो वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक भी किया कीजिए। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं, ध्यान समझते हुए चलिएगा। अध्याय दस उद्योग, विनिर्माण का जीएसडीपी में भागीदारी 2021-22 स्थिर कीमतों पर। ठीक है, विनिर्माण का यहां पे क्या लिखा हुआ है, विनिर्माण का जीएसडीपी में भागीदारी। जीएसडीपी छत्तीसगढ़ का जो आपका सकल राज्य घरेलू उत्पाद है, जो जीएसडीपी है, उसका आकार है दो अठहत्तर चार, दो अठहत्तर चार छियानवे करोड़ रुपए। उस दो अठहत्तर चार छियानवे करोड़ रुपए में से 2021-22 में स्थिर कीमतों पर बावन चौबीस एक सौ बत्तीस लाख रुपए का जो योगदान है वो विनिर्माण क्षेत्र का है। ध्यान दीजिएगा, यहां पर विनिर्माण लिखा हुआ है, न कि निर्माण। ठीक है, सामने क्या लिखा हुआ है, सामने यहां पर लिखा हुआ है आपका विनिर्माण। अभी विनिर्माण क्या होता है ध्यान समझिए, एक होता है निर्माण और एक होता है विनिर्माण। द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं आपके निर्माण, विनिर्माण, विद्युत, जल आपूर्ति, ये सभी के सभी आपके द्वितीय क्षेत्र का हिस्सा है। निर्माण का मतलब क्या होता है, निर्माण जैसे कि आपको एग्जांपल समझाता हूं। निर्माण का मतलब जैसे कि हमने लौह अयस्क से अगर स्टील बनाया तो यह कहलाएगा निर्माण। लेकिन जो लौह अयस्क से जो स्टील बना, उस स्टील का उपयोग अलग-अलग इंडस्ट्री में किया जाता है। उस स्टील का उपयोग जो है आपके कार बनाने के लिए किया जाएगा, उस स्टील का उपयोग जो है बाइक बनाने के लिए किया जाएगा, उस स्टील का उपयोग एल्यूमिनियम के पार्ट्स बनाने के लिए किया जाएगा, उस स्टील का उपयोग मेडिकल सेक्टर में किया जाएगा। तो अलग-अलग सेक्टर में उसके अलग-अलग प्रोडक्ट बनाने के लिए उपयोग होता है, तो यह कहलाता है विनिर्माण, यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर। ठीक है, तो निर्माण और विनिर्माण दोनों के दोनों अलग होते हैं।
तो विनिर्माण का जीएसडीपी में भागीदारी 2021-22 में स्थिर कीमतों पर अनुमानित है बावन चौबीस एक बत्तीस लाख रुपए, जो कि छत्तीसगढ़ के कुल जीडीपी का, छत्तीसगढ़ कुल जीडीपी कितना है? दो अठहत्तर चार छियानवे करोड़ रुपए। छत्तीसगढ़ के कुल जीडीपी का लगभग इसका जो योगदान है यह है 20.38%, 20.38% का योगदान है आपके विनिर्माण क्षेत्र का। अब देखिए, सबसे पहले हम देखेंगे कि हमारे प्रदेश में, हम अभी उद्योग वाला टॉपिक पढ़ रहे हैं, तो हमारे प्रदेश में कौन-कौन सी औद्योगिक नीतियां लागू है। सबसे पहले नीतियों के नाम हम डिस्कस कर लेते हैं, फिर ये नीतियों की समय, समय अवधि कब से कब तक थी इस पे हम डिस्कस करेंगे। देखिए, एक है आपके ऑटोमोटिव नीति, ऑटोमोटिव नीति यानी कि जो आपके ऑटोमोबाइल सेक्टर से रिलेटेड है। दूसरा है कृषि एवं खाद्य प्रसंस्करण नीति, कृषि यानी कृषि से मतलब कृषि उपज और खाद्य प्रसंस्करण यानी कि फूड प्रोसेसिंग। जैसे कि मान लीजिए टमाटर, टमाटर क्या है, एक कृषि उपज है, और उस टमाटर का अगर हम खाद्य प्रसंस्करण करें यानी कि उसका फूड प्रोसेसिंग करें तो टमाटर से बनेगा टोमेटो केचप, टोमेटो सॉस बनेगा, तो ये कहलाएगा फूड प्रोसेसिंग यानी कि खाद्य प्रसंस्करण। तीसरा है आपका औद्योगिक नीति, जो भारी उद्योगों से रिलेटेड जो नीति है। उसके बाद है ग्रामोद्योग नीति, यानी कि ग्राम में जो आपके लघु उद्योग, जो सूक्ष्म उद्योग, जो कुटीर उद्योग है उससे रिलेटेड। एक है सौर ऊर्जा नीति, जो परंपरागत ऊर्जा, पर, परंपरागत ऊर्जा के स्रोतों के स्थान पर नवीनीकरण, सॉरी नवीनीकृत गैर परंपरागत स्रोतों पर जोर देने के लिए जो नीति बनाई गई है वो है सौर ऊर्जा नीति। आगे और डिस्कस करेंगे। एक है आपके लॉजिस्टिक पार्क नीति। लॉजिस्टिक पार्क नीति जो कि बड़े-बड़े आपके लॉजिस्टिक, लॉजिस्टिक यानी कि सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ट्रांसपोर्ट करना, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करें आज की डेट में हम एक कुरियर के माध्यम से एक वस्तु को दूसरे स्थान पर एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजते हैं, वैसे ही बड़े-बड़े आपके जो कंटेनर होते हैं, अगर आपको इसका एग्जांपल दूं तो आप पिक्चर देख, देखे, कोई ना कोई पिक्चर तो देखे होंगे जिसमें समुद्र के किनारे बड़े-बड़े कंटेनर रखे होते हैं। उस कंटेनर को क्रेन के माध्यम से शिफ्ट किया जाता है। वो कंटेनर समुद्र मार्ग से जुड़ा रहता है, वो कंटेनर रेल मार्ग से जुड़ा रहता है, वायु मार्ग से जुड़ा रहता है। आपके हर परिवहन, परिवहन के सारे संसाधन में उनकी कनेक्टिविटी रहती है। ये कहलाता है आपका लॉजिस्टिक, ठीक। हमारे प्रदेश में जो है आपकी लॉजिस्टिक पार्क नीति लागू है। अब ये नीति क्या होती है इसे समझ लीजिएगा। प्रदेश में जो आपकी औद्योगिक नीतियां लागू है, इसमें सरकार क्या है, अपने आगामी फाइव ईयर प्लान को, फाइव ईयर की जो प्लान है उसको प्रिपेयर करती है। यानी कि आगामी वर्षों में हम एक नीति बना करके उस नीति पर इंप्लीमेंटेशन करेंगे, उस नीति पर कार्य करेंगे, उद्योग के क्षेत्र में हम विकास करेंगे, तो उसके लिए एक प्रॉपर नीति बना करके सरकार उस पर कार्य करती है। यह कहलाता है आपकी औद्योगिक नीति। देखिए, हमारे प्रदेश में जो है आपके ऑटोमोटिव जो नीति है ये लागू थी 2012 से लेकर 17 तक। 2012 में ये नीति लागू की गई थी, 2017 में ये नीति लैप्स हो चुकी है। इसके बाद ऑटोमोटिव नीति का क्या हुआ कोई अता पता नहीं है, अभी वर्तमान में ये अस्तित्व में नहीं है, लेकिन ईयर याद रखना है। कृषि एवं खाद्य प्रसंस्करण नीति, ये जो नीति है 2012 में 2012 से लेकर के 2019 के मध्य ये जो नीति लागू की गई थी, ठीक है। इसका जो टाइम पीरियड है ये था आपको 2012 से लेकर के 2019 तक। तीसरा है आपका औद्योगिक नीति, ये काफी इंपॉर्टेंट है।
जो आपका औद्योगिक नीति है ये 2019 से लेकर के 2024 के लिए लागू है, अभी वर्तमान में लागू है। हमारे प्रदेश में वर्तमान में आपकी पांचवी औद्योगिक नीति लागू है, ठीक है, फिफ्थ नंबर की। प्रदेश में वर्तमान में हमारे पांचवी औद्योगिक नीति लागू है। इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। डायरेक्ट प्रश्न पूछा जाएगा कि प्रदेश में जो आपकी औद्योगिक नीति है ये कब से कब तक के लिए लागू है, 2019 से लेकर 2024 के लिए। प्रदेश में जो आपके वर्तमान में कौन सी औद्योगिक नीति लागू है, तो याद रखिएगा पांचवी औद्योगिक नीति लागू है। ग्रामोद्योग नीति जो कि 2016 से लेकर 2021 तक के लिए लागू थी, इसके बाद भी इसका कोई अता पता नहीं है। सौर ऊर्जा नीति, सौर ऊर्जा नीति जो कि 10 साल के लिए लागू है, ठीक है, 2017 से लेकर के 2027 तक के लिए लागू है आपके सौर ऊर्जा नीति। इसमें जो है आपके देखिए प्रारंभिक तौर पर जो सौर ऊर्जा नीति है ये नवीनीकरण ऊर्जा नीति के नाम से 2002 में लागू किया गया था। अभी जो है 2017 से लेकर के 2027 के लिए सौर ऊर्जा नीति लागू किया गया है, जिसके अंतर्गत प्रदेश सरकार जो गैर परंपरा, जो आपके परंपरागत जो ऊर्जा के स्रोत है उसके स्थान पर गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोतों पर बल देगी। परंपरागत ऊर्जा के स्रोत यानी कि जैसे कि कोयला को जला करके हम बिजली का उत्पादन कर रहे हैं, लेकिन एक समय के बाद कोयले का भंडारण समाप्त हो जाएगा। तो इसमें अब प्रदेश सरकार क्या कर रही है, इसमें सौर ऊर्जा नीति के तहत बड़े बड़े सोलर पैनल लगाए जाने पर बल दे रही है, ठीक है, 2017 से लेकर 27 के मध्य लागू है। उसके बाद है आपका लॉजिस्टिक पार्क नीति। अब लॉजिस्टिक पार्क नीति जो है ये आपका 2018 से लेकर 2023 के लिए लागू है। तो यह हमारे प्रदेश की पहली लॉजिस्टिक नीति है, इसको याद रखना है, काफी हाईलाइट में है और इससे प्रश्न बनेगा। यह हमारे प्रदेश की पहली आपकी लॉजिस्टिक नीति है। लॉजिस्टिक नीति क्या होता है, देखिए आधुनिकृत, आधुनिक एवं मशीनीकृत तरीके से, मशीनीकृत प्रक्रिया के माध्यम से लॉजिस्टिक सेवा का विकास करना एवं भंडारण क्षमता में वृद्धि करना। हमारे प्रदेश में जो है आपके लॉजिस्टिक पार्कों की स्थापना की जाएगी हर एक जिले में। ऐसे स्थान पर यह लॉजिस्टिक पार्क विकसित किए जाएंगे जहां पर सड़क परिवहन, रेल परिवहन और वायु परिवहन की सुविधा हो। अभी हमारे प्रदेश में प्रारंभिक तौर पर रायपुर में जो है आपके लॉजिस्टिक पार्क विकसित किया जा रहा है, ठीक है। इसका मैं आपको ऑलरेडी एग्जांपल दे चुका हूं। पिक्चरों में अगर आप देखे होंगे तो समुद्र के किनारे बड़े बड़े कंटेनर होते हैं, वो बड़े बड़े कंटेनर जो है बड़े बड़े ट्रकों में रख करके सड़क के माध्यम से एक स्थान से दूसरे स्थान पे, जहां बड़े बड़े जहाजों के माध्यम से एक स्थान से दूसरे स्थान पे ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं, भेजे जाते हैं, ये कहलाता है आपका लॉजिस्टिक पार्क, ठीक है। तो जो लॉजिस्टिक पार्क नीति 2018 से लेकर 2023 के मध्य लागू है, हमारे प्रदेश की पहली आपकी नीति है लॉजिस्टिक नीति। देश का पहला मल्टी मॉडल जो लॉजिस्टिक पार्क है ये असम राज्य के जोगी घोपा में स्थापित किया जा चुका है, जबकि हमारे राज्य का जो पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क है ये रायपुर में स्थापित होगा। देखिए भारत सरकार के द्वारा भारत के अलग अलग स्थानों पर लॉजिस्टिक पार्क विकसित किया जा रहा है, उनमें से हमारे रायपुर को भी सेलेक्ट किया गया है, ठीक है। अगर हम बात करें पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क जो है ये असम राज्य के जोगी घोपा में स्थापित किया गया है। छत्तीसगढ़ में जो है यह multi modal logistic park Raipur जिले में प्रस्तावित है। इंपॉर्टेंट है, इतना आपको याद रखना है। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, एक प्रश्न पूछा जाता है इस लॉजिस्टिक, ये जो आपकी जो नीतियां हैं ये किस तिथि से किस तिथि तक के लिए लागू रहती है। ईयर तो आप याद कर लेंगे 2012 से 17, 12 से 19, 19 से 24, 16 से 21, 17 से 27 और 18 से 23। लेकिन इसमें पूछता है डेट, तो ध्यान दीजिएगा यहां पर जो एक से लेकर के एक से लेकर के जो छह तक की नीतियां हैं, ये जनरली एक नवंबर एक नवंबर से स्टार्ट होती है और 31 अक्टूबर में खत्म होती है। 31 अक्टूबर तक यह लागू रहती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे प्रदेश में जो आपकी औद्योगिक नीति है, ठीक है, औद्योगिक नीति ये 1 नवंबर 2019 से लागू है और ये लागू रहेगी 31 अक्टूबर 2024 तक, ठीक है, 31 अक्टूबर 2024 तक। तो ये शुरू के जो पांच नीतियां हैं ये 1 नवंबर से स्टार्ट होकर के 31 अक्टूबर के बीच में जो है ये लागू रहती है, ठीक है। जो ईयर गैप है, ईयर गैप के साथ डेट याद रखना है। अब हम अगर बात करते हैं इस लॉजिस्टिक पार्क नीति की, तो ये ये अलग है, ये डिफरेंट है, इसको ध्यान दीजिएगा। जो प्रदेश में जो लॉजिस्टिक पार्क नीति है ये 1 अप्रैल से लागू है। 1 अप्रैल 2018 से लेकर के 1 अप्रैल 2018 से लेकर के 31 मार्च, ये डेट याद रखना, डेट से दो तीन बार प्रश्न आया हुआ है, 31 मार्च 2023 तक यह लॉजिस्टिक पार्क नीति लागू है, ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रखना, डेट से प्रश्न आता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है पांचवी औद्योगिक नीति। जो हमारे प्रदेश में जो औद्योगिक नीति है ये भारी उद्योगों के लिए है, बड़े उद्योगों के लिए है। हमारे प्रदेश में पांचवी औद्योगिक नीति लागू है, जो कि 2019 से लेकर 24 के मध्य यह नीति लागू की गई है। प्रदेश की पांचवी औद्योगिक नीति है। 1 नवंबर 2019 से लेकर के 31 अक्टूबर 2024 के लिए यह औद्योगिक नीति लागू है। उद्योगों को प्रोत्साहन, देखिए इससे पहले के क्लास में जो है, जो भी इकोनॉमिक सर्वे के क्लास हुए हैं उसमें जनरली इसको नहीं पढ़ाता था, लेकिन अभी इससे प्रश्न पूछे जा रहे हैं। इसमें उद्योगों को जो है अलग अलग श्रेणियों में बांटा गया है इस नवीन औद्योगिक नीति के अंतर्गत। उच्च प्राथमिकता श्रेणी, प्राथमिकता श्रेणी और सामान्य श्रेणी। उच्च प्राथमिकता श्रेणी, जहां पे आप नाम पढ़ सकते हैं, जैसे कि आपका हर्बल वनौषधि, वनोपज से आधारित उद्योग, कृषि एवं खाद्य प्रसंस्करण उद्योग, ऑटोमोबाइल, फार्मास्यूटिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, रोबोटिक्स तकनीक्स, आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्निक, जैव प्रौद्योगिकी टेक्निक, नैनो नैनो टेक्नोलॉजी और आपका टेक्सटाइल। तो वैसे ही प्राथमिकता श्रेणी के अंतर्गत कुछ उद्योगों के नाम लिखे हुए हैं, सामान्य श्रेणी के अंतर्गत कुछ उद्योगों के नाम लिखे हुए हैं, ठीक है। देखिए इसमें से जो है प्रश्न पूछा गया है, एक बार का व्यापम का प्रश्न बना था कि ब्रांडेड डेयरी उत्पाद पांचवी औद्योगिक नीति के अंतर्गत किस श्रेणी में आते हैं, यह व्यापम का प्रश्न था। ब्रांडेड डेयरी उत्पाद पांचवी औद्योगिक नीति के अंतर्गत किस श्रेणी में आते हैं? उच्च प्राथमिकता श्रेणी, प्राथमिकता श्रेणी और सामान्य श्रेणी। तो आंसर क्या होगा? यह आता है आपका प्राथमिकता श्रेणी के अंतर्गत। तो थोड़ा सा इसको पढ़िएगा। अब देखिए जो चीजें लिखी हुई है उसको बार बार बताने से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। सामान्य श्रेणी के अंतर्गत है आपका स्पंज आयरन, स्टील प्लांट, ताप विद्युत उत्पाद संयंत्र, चूना निर्माण, पैक्ड ड्रिंक वाटर। अब ये ऐसे उद्योग है जो ऑलरेडी काफी विकसित हो गए हैं, तो इस पर जोर देने की जरूरत नहीं है। हमारे यहाँ आपका स्टील इंडस्ट्री काफी आपका पनपा है, ताप विद्युत संयंत्र के बड़े बड़े संयंत्र, बड़े बड़े यहाँ पे प्लांट स्थापित है, तो इस पर जोर देने की जरूरत नहीं है। जो प्रदेश सरकार को जो मुख्यतः इन उद्योगों पर जोर देना है, मुख्यतः प्रदेश सरकार जो है उच्च प्राथमिकता श्रेणी वाले उद्योगों पर मेन फोकस करेगी, उसके प्राथमिकता, और ये श्रेणी वाले तो जनरली ऑलरेडी जो है ये काफी डेवलप्ड है, ठीक है।
तो इसको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, अच्छे से याद कीजिएगा। अब इधर कुछ और लिखा हुआ, जैसे अधिकतम ब्याज अनुदान, जैसे प्रदेश सरकार जो है ये अगर उच्च प्राथमिकता श्रेणी के अंतर्गत अगर कोई उद्योग स्थापित होंगे तो उन्हें 11 वर्षों तक लगभग 55 लाख रुपए प्रति वर्ष का अनुदान प्रदान करेगी। प्राथमिकता श्रेणी के अंतर्गत अगर उद्योग स्थापित होंगे तो प्रदेश सरकार 10 वर्षों तक उन्हें 50 लाख प्रति वर्ष के तौर पर उन्हें अनुदान प्रदान करेगी। और सामान्य श्रेणी के अंतर्गत अगर कुछ उद्योग स्थापित होंगे तो 8 वर्षों तक, यहां नवीन उद्योगों की बात हो रही है, 8 वर्षों तक 40 लाख रुपए प्रति वर्ष जो है प्रदेश सरकार उन्हें अनुदान प्रदान करेगी। देखिए पिछला जो आपका समय बीता है 2020 और 21 का, ये कोरोना का, का कोरोना काल में बीत गया। उस समय प्रदेश सरकार को एहसास हुआ कि हमारे प्रदेश में जो है मेडिकल उत्पाद को बढ़ावा दिए जाने की जरूरत है। तो यहां पे ऐड कर लीजिएगा जो आपका मेडिकल उत्पाद है, मेडिकल मेडिकल उत्पाद, उत्पाद की बात हो रही है ना, मेडिकल प्रोडक्ट की बात हो रही है। यहां पर आपका कहीं भी मेडिकल लिखा हुआ मिलेगा, वो अलग मेडिकल है, उसको पूरा अच्छे से ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। देखिए कहां पर लिखा हुआ है आपका मेडिकल, फार्मास्यूटिकल, फार्मास्यूटिकल अलग होता है, ठीक है। यहां पर आपका स्पोर्ट्स, ये मेडिकल, मेडिकल एंड लेबोरेटरी ये अलग है, यहां पर मेडिकल उत्पाद की बात हो रही है। प्रदेश सरकार ने जो है आपका पिछले साल मेडिकल उत्पाद को उच्च प्राथमिकता श्रेणी के अंतर्गत रखा है, जिसके अंतर्गत आपके ऑक्सीजन सिलेंडर, ऑक्सीजन के नवीनतम सिलेंडर बनाए जाने वाले जो उद्योग स्थापित होंगे, जिसके अंतर्गत आपका पीपीई किट और जो आपका ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर जो है उसको, उससे रिलेटेड अगर कोई उद्योग स्थापित होंगे तो वो उसे उच्च प्राथमिकता श्रेणी के अंतर्गत रखा गया है, ठीक है। तो इसमें जितने भी उद्योग किस श्रेणी के अंतर्गत है उसे पढ़ करके रखिएगा। इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट को ही मैंने यहाँ पे सेलेक्ट करके यहाँ पे ऐड करवाया है। बहुत से और भी उद्योग है, लेकिन हर किसी चीज को पढ़ पाना पॉसिबल नहीं होता, ठीक। नेक्स्ट देखिए, इस पांचवी औद्योगिक नीति के अंतर्गत प्रदेश के स्थानीय निवासियों को नव स्थापित उद्योगों में कुछ आरक्षण भी प्रदान किया गया है। मान लीजिए कोई एक प्लांट, कोई एक फैक्ट्री स्थापित हो रही है और उसमें कुछ अकुशल श्रमिकों की आवश्यकता है। अकुशल श्रमिक जनरली ठेका मजदूरों को कहा जाता है। अगर उसमें अकुशल श्रमिकों की आवश्यकता है तो उसमें 100% आरक्षण प्रदेश के स्थानीय निवासियों को होगा, ठीक है। उसमें जितने भी अगर आपके अकुशल श्रमिकों की अगर आवश्यकता है तो उसमें 100% आरक्षण किनका होगा, वो होगा आपके प्रदेश के स्थानीय निवासियों का। जबकि अर्धकुशल और कुशल श्रमिक की अगर बात होती है, यानी कि ट्रेंड जो आपके मजदूर है, जो एम्प्लॉय है, अगर उनकी बात हो रही है तो प्रदेश में लगभग 70% उनमें जो आरक्षण जो है वो प्रदेश के स्थानीय निवासियों का होगा। बाकी बचे हुए जो 30% है वो बाहर से कंपनी उन्हें अपॉइंट कर सकती है। और जो प्रबंधकीय एवं प्रशासनिक अगर श्रेणी है, श्रमिक पद श्रेणी है, यानी कि जो मैनेजमेंट लेवल में जो नियुक्तियां की जाती है आपके बड़े-बड़े उद्योगों में, उसमें 40% जो आरक्षण है वो प्रदेश के स्थानीय निवासियों को होगा, ठीक है। तो ये प्रदेश की सरकार द्वारा पांचवी औद्योगिक नीति में ये कुछ आरक्षण की बात की गई है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। अभी ये वाले जो आपके उद्योग, जो पांचवी औद्योगिक नीति है, इससे क्वेश्चन काफी आ रहे हैं, ठीक। देखिए पांचवी औद्योगिक नीति 2019, 2000, ये गलत हुआ है ना, आपका पांचवी औद्योगिक नीति 2019-24 होगा, 2019-24, 2019-24 के अंतर्गत प्रदेश में कोर सेक्टर उद्योग। अब ये कोर सेक्टर उद्योग क्या होते हैं, ध्यान दीजिएगा। ये जो होते हैं बड़े बड़े उद्योग होते हैं जिसके ऊपर पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था निर्भर होती है। भारत के टोटल आपके, भारत में जो है टोटल आपके आठ, आठ कोर सेक्टर है। आठ कोर, कोर सेक्टर कौन कौन से है, जैसे कि कोयला हो गया, कच्चा तेल हो गया, प्राकृतिक गैस हो गया, रिफाइनरी उत्पाद हो गया, उर्वरक हो गया, इस्पात हो गया, सीमेंट हो गया और आपका एक बिजली। तो टोटल आठ कोर सेक्टर है भारत में, जो कि जिस, इन, इनके ऊपर पूरी की पूरी भारत की अर्थव्यवस्था निर्भर करती है। वैसे ही हमारे प्रदेश में जो है टोटल चार कोर सेक्टर है, टोटल चार कोर सेक्टर है जिसके ऊपर पूरी की पूरी प्रदेश की अर्थव्यवस्था निर्भर करती है। ठीक है, औद्योगिक नीति 2019 से 24 के अंतर्गत हमारे प्रदेश में टोटल चार कोर उद्योग है। आया वो प्रश्न है, प्रश्न पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा एक हमारे प्रदेश की प्रदेश में जो है कोर सेक्टर उद्योग नहीं है। तो भारत में जो आठ कोर सेक्टर उद्योग है उसको इसमें कंसीडर मत कीजिएगा। औद्योगिक नीति के अंतर्गत अलग से चार कोर सेक्टर बताए गए हैं। कौन कौन सा? स्टील संयंत्र, सीमेंट संयंत्र, ताप विद्युत संयंत्र, एल्यूमिनियम संयंत्र। ये मेन है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। स्टील संयंत्र, सीमेंट संयंत्र, ताप विद्युत संयंत्र और एल्यूमिनियम संयंत्र, ये हमारे प्रदेश के कुछ ऐसे उद्योग है जिसके ऊपर पूरी प्रदेश की अर्थव्यवस्था निर्भर कर रही है। ठीक है, इसको भी याद करने के लिए कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप छत्तीसगढ़ जनरल स्टडी अच्छे से पढ़े होंगे तो उसमें क्या है, पूरे के पूरे प्रदेश को कई आपके प्राकृतिक प्रदेशों में बांटा गया है और उसे उसका जो है भूगर्भिक विभाजन भी किया गया है। प्रदेश में गोंडवाना शैल समूह का मुख्यतः विस्तार है, कड़प्पा शैल समूह का विस्तार है, धारवाड़ शैल समूह का विस्तार है, बाक्साइट का विस्तार है। ठीक है, तो अगर हम बात करें धारवाड़ शैल समूह तो उससे क्या मिलता है, लौह अयस्क। तो लौह अयस्क में क्या है, स्टील इंडस्ट्री। गोंडवाना शैल समूह जिसमें क्या किसका भंडारण है, कोयला, तो उससे क्या है, ताप विद्युत संयंत्र। छत्तीसगढ़ में कड़प्पा शैल समूह का विस्तार है जिसमें क्या मिलता है, चूना पत्थर। चूना पत्थर किस उद्योग में काम में आता है, सीमेंट संयंत्र। एक है आपका बाक्साइट, बाक्साइट किसमें काम आता है, एल्यूमिनियम में। तो रट्टा मारने वाली चीज नहीं है, चीजें को जो बस रिलेट करके आपको पढ़ना है, चीजें आसानी से याद हो जाती है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है औद्योगिक पुरस्कार। देखिए जैसे कि मैंने बताया कि पहले ये इन चीजों को हम नहीं पढ़ते थे, लेकिन अब थोड़ा सा डीप में जाकर क्वेश्चन पूछ रहा है। प्रश्न पूछा गया था एक साल का व्यापम में कि नवीन औद्योगिक नीति के अंतर्गत आपके औद्योगिक पुरस्कार योजना में कुल कितनी श्रेणियों में पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। तो याद रखिएगा टोटल पांच श्रेणियों में जो है नवीन औद्योगिक नीति के अंतर्गत औद्योगिक पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन था, आया था। ठीक है, पांच श्रेणी, पांच श्रेणी कौन कौन से है? सूक्ष्म एवं लघु उद्योगों के समग्र मूल्यांकन हेतु निर्यातक सूक्ष्म एवं लघु उद्योग, महिला उद्यमी द्वारा स्थापित उद्योग, स्टार्टअप इकाइयां, अनुसूचित जाति जनजाति वर्ग द्वारा स्थापित सूक्ष्म एवं लघु उद्योग।
अब अगर कथन आधारित प्रश्न अगर इससे पूछा जाना हुआ, ठीक है, तो थोड़ा सा इसमें खेल सकता है, इससे जो है क्वेश्चन उठा सकता है। तो ये पांचों के पांचों को याद रखिएगा, पांचों के पांचों इंपॉर्टेंट है। सूक्ष्म एवं लघु उद्योग समग्र मूल्यांकन हेतु, निर्यातक सूक्ष्म एवं लघु उद्योग, महिला उद्यमी द्वारा स्थापित उद्योग, स्टार्टअप इकाइयां, एसटी एससी वर्ग द्वारा स्थापित सूक्ष्म एवं लघु लघु उद्योग। इन पांच श्रेणियों में प्रदेश सरकार के द्वारा जो है औद्योगिक पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। अब हर एक श्रेणी में जो है टोटल तीन पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं, प्रथम, द्वितीय, तृतीय। प्रथम पुरस्कार के अंतर्गत एक लाख इक्यावन हजार रुपए, द्वितीय पुरस्कार के अंतर्गत एक लाख रुपए, तृतीय पुरस्कार के अंतर्गत इक्यावन हजार रुपए प्रदान किए जाते हैं। नेक्स्ट है आपका commercial court. Commercial court Chhattisgarh में देश, छत्तीसगढ़ देश का पहला राज्य है जिसने सबसे पहले अपने यहां वाणिज्यिक विवादों के निराकरण निराकरण के लिए, ठीक है, वाणिज्यिक विवादों के निराकरण के लिए नया रायपुर में कमर्शियल कोर्ट की स्थापना की। इस न्यायालय की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि इसमें इसकी संपूर्ण प्रक्रिया एवं निर्णय पारित करने की प्रक्रिया जो है ये ऑनलाइन है। प्रश्न पूछा जाएगा कि प्रदेश में जो कमर्शियल कोर्ट है ये कहां पर स्थापित है, तो ये रायपुर जिले के नवा रायपुर में यह स्थापित है, इसे याद रखना है, जो कि आपके वाणिज्यिक विवादों के निराकरण के लिए है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ राज्य औद्योगिक विकास निगम limited CSIDC, Chhattisgarh state industrial development corporation. यह प्रश्न बहुत बार पूछा है कि छत्तीसगढ़ राज्य औद्योगिक विकास निगम की स्थापना कब हुई? 7 अप्रैल 2001 को जो है इसकी स्थापना हुई। ये डेट से प्रश्न बहुत बार रिपीट होता है। मुख्यालय कहां है? इसका मुख्यालय है आपका रायपुर में। विशेष, छत्तीसगढ़ शासन वाणिज्य एवं उद्योग विभाग के अंतर्गत एकमात्र निगम है आपका छत्तीसगढ़ राज्य औद्योगिक विकास निगम। ठीक, अब इस छत्तीसगढ़ राज्य औद्योगिक विकास निगम के अंतर्गत बहुत से आपके उद्योग, आपके औद्योगिक क्षेत्र स्थापित है। अब ये औद्योगिक क्षेत्र जो है आपके छत्तीसगढ़ जनरल स्टडी का पोर्शन है, उतना डिटेल में नहीं जाऊंगा, लेकिन औद्योगिक क्षेत्र जो है ये टोटल चार पार्ट में क्लासिफाइड किया गया क्षेत्रफल के आधार पर। अगर जैसे हम बात करें वृहद औद्योगिक क्षेत्र, ऐसे औद्योगिक क्षेत्र जिनका जो जो आपके 200 हेक्टेयर से अधिक क्षेत्र में विस्तृत है, उन्हें वृहद औद्योगिक क्षेत्र के अंतर्गत रखा गया है। एक है आपका मध्यम, ठीक है, मध्यम, उसके अलावा है आपका लघु, लघु, और एक है आपका सूक्ष्म। ठीक है, इकोनॉमिक सर्वे के बुक में पूरा डिटेल दिया गया है। मध्यम के जो आपका मध्यम औद्योगिक क्षेत्र है ये इसमें 100 से लेकर के 200 हेक्टेयर के मध्य इसमें आ, इनका विस्तार होता है। लघु में जो है, लघु में आपका 50 से लेकर के 100 हेक्टेयर के मध्य यह औद्योगिक क्षेत्र विस्तृत होते हैं और 50 हेक्टेयर से कम क्षेत्र में आपके सूक्ष्म औद्योगिक क्षेत्र का विस्तार होता है। ठीक है, तो इसमें हर एक का नाम बता पाना पॉसिबल नहीं है, लेकिन जो प्रश्न बनता है वो अक्सर आपके औद्योगिक विकास क्षेत्र, वृहद औद्योगिक विकास क्षेत्र से प्रश्न पूछा जाता है। प्रश्न पूछा जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा एक वृहद औद्योगिक क्षेत्र नहीं है, तो कौन कौन से है इसे समझ लीजिए। एक है आपका उरला जो कि रायपुर में है, सिलतरा ये भी रायपुर में है, सिरगिट्टी ये बिलासपुर में है, सिलपहरी यह भी बिलासपुर में है, और दुर्ग, दुर्ग जिले का जो बोरई है ये आपका औद्योगिक वृहद औद्योगिक क्षेत्र है। इससे पिछले साल तक के इकोनॉमिक सर्वे में ये मध्यम के अंतर्गत आता था, लेकिन अब ये बन चुका है आपको वृहद औद्योगिक क्षेत्र बोरई। तो टोटल पांच औद्योगिक क्षेत्र जो है ये वृहद औद्योगिक क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, जिनका क्षेत्रफल बीस, सॉरी, दो सौ हेक्टेयर से अधिक है। उरला, सिरतला, रायपुर, सिरगट्टी, सिलपहरी, बिलासपुर और बोरई है आपका दुर्ग। ठीक, इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। देखिए क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जा सकते हैं वो सारा चीज आपको डिस्कस करते हुए चल रहा हूं, तो ध्यान से सुनते और समझते हुए चलिएगा। ठीक, नेक्स्ट देखिए, एकीकृत अधोसंरचना विकास केंद्र आईआईडीसी। अब ये एकीकृत अधोसंरचना विकास केंद्र क्या होता है? देखिए ये जो आपका भारत सरकार के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा सूक्ष्म एवं लघु उद्योगों के विकास के लिए एकीकृत अधोसंरचना विकास केंद्र का कॉन्सेप्ट लाया गया। जो हमारे प्रदेश में जो औद्योगिक नीति बनाई गई है ये बड़े उद्योगों के लिए बनाई गई है, लेकिन जो हमारे ग्रामीण स्तर पर सूक्ष्म एवं लघु उद्योग, कुटीर उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार के द्वारा एकीकृत अधोसंरचना विकास केंद्र का कॉन्सेप्ट लाया गया है। इसके अंतर्गत जो है भारत सरकार इस सूक्ष्म एवं लघु, सूक्ष्म लघु एवं कुटीर उद्योगों की स्थापना के लिए लगभग 60% तक का अनुदान देती है। ठीक है, 60% और या फिर अधिकतम, अधिकतम अगर हम बात करें, अधिकतम 6 करोड़ रुपए तक का अनुदान भारत सरकार के द्वारा दिया जाता है और उसके अलावा जो अतिरिक्त राशि है वो राज्य सरकार वहन करती है। मान लीजिए अगर किसी एक आपके एकीकृत अधोसंरचना विकास केंद्र के लिए 10 करोड़ रुपए की राशि अगर इसके लिए सैंक्शन हुई है तो उसमें से 6 करोड़ रुपए भारत सरकार देगी, बचा हुआ 4 करोड़ रुपए जो है ये राज्य सरकार वहन करेगी, जो कि मुख्यतः सूक्ष्म, जो कि मुख्यतः सूक्ष्म एवं लघु उद्योगों की स्थापना पर बल देता है। ठीक है, सूक्ष्म एवं लघु। ठीक है, भारत शासन के सहयोग से हमारे प्रदेश में 3 नए एकीकृत औद्योगिक विकास केंद्र की स्थापना का प्रस्ताव अनुमोदित किया गया है, जिनका विवरण देखिए। एक है आपके मुंगेली, मुंगेली जिले का खमरिया जो कि स्थापित हो चुका है। दूसरा परसगढ़ी, परसगढ़ी जो कि पहले कोरिया के अंतर्गत आता था, अब आता है ये मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर के अंतर्गत आता है। ठीक है, आ, हमारे प्रदेश का नया जिला बन चुका है आपका मनेन्द्रगढ़, तो मनेन्द्रगढ़ के अंतर्गत आता है आपका परसगढ़ी। और रायगढ़, रायगढ़ जिले के अंतर्गत आता है आपका सीआरपाली, महुआपाली। दो अन्य अभी भी प्रस्तावित है, एक है आपका अभनपुर रायपुर और दूसरा है धमतरी का जी आमगांव। ये दो अभी और आपके प्रस्तावित है, तो इनके भी नाम आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है अप्रैल ट्रेनिंग एवं डिजाइन सेंटर। अप्रैल ट्रेनिंग एवं डिजाइन सेंटर, अप्रैल का मतलब होता है कपड़ा, तो कपड़ों के ट्रेनिंग एवं उनके डिजाइनिंग से संबंधित देखिए राज्य के युवाओं को वस्त्र परिधान के क्षेत्र में प्रशिक्षण एवं रोजगार उपलब्ध कराने के लिए अपेरल ट्रेनिंग एवं डिजाइन सेंटर स्थापित किए गए हैं। एक बार का प्रश्न बना था कि प्रदेश के किस स्थान पर अपेरल ट्रेनिंग एवं डिजाइन सेंटर स्थापित नहीं है।
ध्यान दीजिए, मुख्यतः तीन स्थान पर स्थापित है। कौन कौन सा? एक है आपका रायपुर, दूसरा भिलाई और तीसरा राजनांदगांव। रायपुर, भिलाई, राजनांदगांव और चौथा ऑप्शन दिया था बिलासपुर। प्रश्न पूछा गया था प्रदेश के किस स्थान पर अपेरल ट्रेनिंग एवं डिजाइन सेंटर स्थापित नहीं है? रायपुर, भिलाई, राजनांदगांव और बिलासपुर। तो कहां पर स्थापित नहीं है? बिलासपुर में। तीन स्थान पर स्थापित है, रायपुर, भिलाई और आपके राजनांदगांव में। ठीक है, बस्तर संभाग कौशल विकास प्रशिक्षण के अंतर्गत apparel training and design centre Sukma में स्थापित किया जा चुका है। इन तीन के अलावा जो चौथा जो है ये सुकमा में स्थापित है। ठीक है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका ईज ऑफ डूइंग बिजनेस 2019, जो आपका इकोनॉमिक सर्वे है। ठीक है, जो भी लेटेस्ट इकोनॉमिक सर्वे आया है 2021-22, इसमें आपका जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की जो रैंकिंग है ये 2019 की है। अभी इसमें एक अपडेट आया है, जो आपकी इकोनॉमिक सर्वे के बुक जिस भी स्टूडेंट ने खरीदा है वो भी इसको थोड़ा सा इसे अपडेट कीजिएगा। ये लेटेस्ट आया है आपके जुलाई के महीने के आसपास। ठीक है, देखिए ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो है इसके जारीकर्ता वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, भारत सरकार की वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के द्वारा ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो रैंकिंग है जारी किया जाता है। इसके प्रमुख घटक कौन कौन से है? लेबर रेगुलेशन यानी कि श्रमिकों के लिए जो आपके नियम कानून बनाए जाते हैं, ऑनलाइन सिंगल विंडो, सूचनाओं तक पहुंच पारदर्शिता, लैंड एडमिनिस्ट्रेशन, कंस्ट्रक्शन परमिट इत्यादि जो है इसके अंतर्गत शामिल किया जाते हैं। उद्देश्य क्या है? राज्यों के मध्य उद्योग के क्षेत्र में सहयोगात्मक एवं प्रतिस्पर्धात्मक संघवाद को बढ़ावा देना। कितने सुगमता से कोई एक राज्य जो है ये उद्योगों के लिए कार्य कर रहा है, वहां मतलब किसी एक राज्य में अगर कोई कंपनी अपना उद्योग स्थापित करना चाहती है तो कितनी सुगमता से वहां पे स्थापित कर सकती है। देखिए, कोई भी एक फैक्ट्री को किसी एक स्थान पर स्थापित या किसी राज्य के किसी एक लोकेशन में स्थापित करने के लिए एक बहुत लंबे प्रोसेस से होकर गुजरना पड़ता है, बहुत सारी अनुमतियां लेनी पड़ती है, बहुत सारे परमिशन, बहुत सारे परमिट लेने पड़ते हैं, उसके बाद जाकर के उद्योग का कंस्ट्रक्शन शुरू होता है। तो किसी राज्य में अगर कोई कंपनी आकर के वहां अगर अपना उद्योग स्थापित करना चाहती है तो कितनी सुगमता से, कितनी सरलता से अगर वो उद्योग स्थापित कर सकती है, उसके आधार पर यह रैंकिंग बताई गई है। ठीक है, इकोनॉमिक सर्वे में आपकी 2009 2019 की रैंकिंग है। 2019 के अनुसार पहले नंबर पर आंध्रा, दूसरे नंबर पर जो है आपका उत्तर प्रदेश, तीसरे नंबर पर तेलंगाना, चौथे नंबर मध्य प्रदेश, पांचवें में झारखंड और छठवें नंबर में था आपका छत्तीसगढ़। ये क्या है? ये है आपकी ओवरऑल रैंकिंग। ठीक है, ओवरऑल रैंकिंग है ये आपके टोटल 2019 में। अब जो है इसमें एक अपडेशन आया है 2020, ये तो 2019 की रैंकिंग है, अभी 2020 का एक नया रैंक आया है जिसमें छत्तीसगढ़ सेकंड पोजीशन पर है आकांक्षी राज्यों की श्रेणी में। यहां पर ध्यान देने वाली बात है, क्या क्या बात हो रही है? आकांक्षी राज्य। ये ओवरऑल, ये जो है आपके ओवरऑल रैंकिंग है, लेकिन ये ओवरऑल नहीं है, ये आकांक्षी राज्यों की श्रेणी में सेकंड स्थान पर है। देखिए जो रैंकिंग आई है आपकी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस 2020, इसमें टॉप अचीवर्स कैटेगरी में पहले पोजीशन पर है कर्नाटक, अचीवर्स कैटेगरी में पहले नंबर पर है हिमाचल प्रदेश, और आपका एस्पायर्स कैटेगरी यानी कि आकांक्षी राज्यों की श्रेणी में पहले नंबर पर है असम और दूसरे नंबर पर है हमारा छत्तीसगढ़, ठीक है। तो क्लासिफाइड करके जो है इस बार रैंक जारी किया गया है, जिसमें एस्पायर्स कैटेगरी जो आप आकांक्षी जिला वाला जो कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं वही है, आकांक्षी राज्यों की श्रेणी में हमारा छत्तीसगढ़ जो है असम के बाद दूसरे स्थान पर है ease of doing business ranking 2020 में, ठीक। तो कैटेगरी के साथ याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना और प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना। दोनों योजना का कॉन्सेप्ट सेम है, उद्देश्य सेम है, पात्रता भी लगभग सेम है और इसके अंतर्गत दी जाने वाली जो ऋण राशि है वो भी लगभग लगभग सेम है। तो दोनों को हम कंपेयर करते हुए पढ़ेंगे। देखिए, मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना जो है आपका, इसके अंतर्गत युवा वर्ग को आर्थिक दृष्टि से स्वावलंबी, आत्मनिर्भर बनाने तथा स्वयं का रोजगार प्रारंभ करने हेतु बैंकों के माध्यम से ऋण उपलब्ध कराना, यानी कि प्रदेश के जो आपके युवा बेरोजगार है उन्हें स्वयं का उद्योग स्थापित करने के लिए बैंकों से ऋण उपलब्ध कराना, ये मुख्यमंत्री युवा रोजगार योजना का उद्देश्य है। वही प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना, नाम से स्पष्ट है, प्रधानमंत्री यानी कि केंद्र सरकार की योजना है, मुख्यमंत्री यानी कि राज्य सरकार की योजना है, ठीक है। देश के ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्र में रोजगार के अवसरों का सृजन करना, ठीक है, ये उद्देश्य है आपके प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना का। अगर हम मुख्यमंत्री युवा स्वरोजगार योजना की पात्रता की बात करें तो 18 वर्ष से अधिक आयु का हो, शैक्षणिक योग्यता कम से कम 8वीं उत्तीर्ण हो और कंडीशन क्या है, छत्तीसगढ़ का निवासी हो, ठीक है। प्रदेश सरकार की योजना है तो कंडीशन है छत्तीसगढ़ का स्थायी निवासी हो, जो आपका निवास प्रमाण पत्र उसके पास होना चाहिए। इसमें ऋण सीमा क्या है, ध्यान दीजिएगा। अगर विनिर्माण क्षेत्र में अगर कोई आपके युवा वर्ग जो है वो लोन लेना चाहते हैं और वो विनिर्माण क्षेत्र से संबंधित अगर कोई आपका स्थापित कर रहे हैं तो उसमें अधिकतम जो ऋण की सीमा है वो है 25 लाख। सेवा क्षेत्र से रिलेटेड अगर कोई अपना आ, कोई रोजगार प्रारंभ करना चाह रहे हैं तो उसमें अधिकतम ऋण की सीमा है 10 लाख और स्वयं का कोई छोटा मोटा व्यवसाय स्थापित करना चाह रहे हैं तो उसमें अधिकतम जो लोन की सीमा है, ऋण की सीमा है बैंकों के माध्यम से वो है आपका 2 लाख, ठीक है। विनिर्माण, सेवा और व्यवसाय। वैसे अगर हम बात करें प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना की तो इसमें आयु सीमा है 18 वर्ष से अधिक, शैक्षणिक योग्यता 8वीं पास और इसमें जो है सेल्फ हेल्प ग्रुप यानी कि स्व सहायता समूहों को, किसी व्यक्ति विशेष को नहीं, स्व सहायता समूहों को जो है इसमें ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। अगर कोई विनिर्माण से रिलेटेड अगर कोई रोजगार स्थापित कर रहे हैं तो उसमें अधिकतम 25 लाख, सेम कंडीशन। सेवा क्षेत्र से रिलेटेड कोई रोजगार स्थापित कर रहे हैं तो उसमें 10 लाख और व्यवसाय क्षेत्र से यानी कि खुद का स्वयं का एक व्यवसाय स्थापित कर रहे हैं तो उसमें अधिकतम 10 लाख रुपए का ऋण प्रदान किया जाएगा प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना के अंतर्गत। दोनों इंपॉर्टेंट है, आपस में कंपेयर करके इसे पढ़िएगा। आया वो प्रश्न है, प्रधानमंत्री रोजगार सृजन योजना के अंतर्गत स्व सहायता समूहों को व्यवसाय स्थापित करने के लिए अधिकतम कितनी राशि प्रदान की जाती है ऋण के रूप में, तो वो है 10 लाख रुपए, ठीक। नेक्स्ट देखिए, स्टैंड अप इंडिया योजना, ये भी रोजगार स्थापित किए जाने की ही एक योजना है। एक साल का प्रश्न पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन एक स्टैंड अप इंडिया योजना के अंतर्गत पात्र नहीं है। तो ध्यान दीजिएगा, इसकी पात्रता क्या है? अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और महिला वर्ग को जो है स्टैंड अप इंडिया योजना के अंतर्गत बैंकों की शाखा के माध्यम से ऋण उपलब्ध कराया जाता है। एससी, एसटी और आपका महिला वर्ग, इसके अलावा और कोई भी इसमें पात्र नहीं होता, ठीक है। तो चौथा ऑप्शन अगर ओबीसी देगा वो अपात्र है, चौथा ऑप्शन सामान्य वर्ग देगा तो वो अपात्र है। और ये आया हुआ प्रश्न दो बार रिपीट हुआ है। स्टैंड अप इंडिया योजना के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा एक अपात्र है अगर पूछा जाएगा तो कौन अपात्र होगा? एससी, एसटी, महिला वर्ग के अलावा बाकी सभी अपात्र है, ठीक। लक्ष्य, प्रत्येक बैंक शाखा हेतु न्यूनतम अनुसूचित जाति जनजाति का एक हितग्राही एवं महिला उद्यमी को जो है ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। इसमें 10 लाख, ठीक है, 10 लाख से लेकर के 1 करोड़ रुपए तक की जो राशि है स्टैंड अप इंडिया योजना के अंतर्गत उपलब्ध कराई जाती है। देखिए अब कुछ हम इकाइयों की बात करेंगे जो कि इकोनॉमिक सर्वे में इसका जिक्र है। देखिए bio ethanol plant, bio ethanol plant जैसे कि शक्कर, शक्कर से जो है जो बचने वाला जो उसका अपशिष्ट है उससे एथेनॉल प्लांट स्थापित किया जाएगा। जैसे कि शक्कर एथेनॉल प्लांट ये कवर्धा में स्थापित होगा, इसकी एक इकाई स्थापित की जाएगी। वैसे ही जो आपका धान, धान से जो है एथेनॉल प्लांट स्थापित किया जाएगा, इसके लिए तीन स्थान प्रस्तावित है, मुंगेली, जांजगीर चांपा और महासमुंद। यहां पर मुंगेली में दो इकाई, आपका जांजगीर में एक इकाई और महासमुंद में एक इकाई स्थापित किए जाएंगे इस एथेनॉल प्लांट के। तो इन इकाइयों के नाम और स्थानों के नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट है central institute of plastic engineering and technology, plastic engineering से संबंधित है। जैसे कि सीएसवीटीओ की अगर हम बात करें तो सीएसवीटीओ में मैकेनिकल इंजीनियरिंग होता है, इलेक्ट्रिकल होता है, कंप्यूटर साइंस होता है, ये सब इंजीनियरिंग के अलग अलग स्ट्रीम है। वैसे ये रिलेटेड है आपके प्लास्टिक इंजीनियरिंग से, ठीक है, प्लास्टिक इंजीनियरिंग से। इसे शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है क्या, सीपैट, या आपको हिंदी में लिखा हुआ आएगा आपका सीपैट। प्रदेश का जो पहला सीपैट है वो स्थापित है रायपुर जिले के भनपुरी में ऑलरेडी। एक प्रस्तावित है आपके कोरबा के स्याही मुड़ी में। कुछ जगह न्यूज में सुनने में आता है कि प्रारंभ हो चुका है, लेकिन कई जगह से खबर आती है कि अभी भी प्रस्तावित है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है ग्रामोद्योग रेशम प्रभाग। ध्यान दीजिएगा, हमारे प्रदेश में जो आपके ये जो रेशम है, रेशम का निर्माण किस प्रकार से होता है? रेशम जो है एक कीड़ा होता है जिसके थूक से रेशम के धागे का निर्माण होता है, ठीक है। एक कीड़ा जो कि इतना बारीक उसके मुंह से थूक निकलता है जो कि बाहर हवा के संपर्क में आने से ही वो तुरंत सूख जाता है और वो धागा बनता है, वही होता है रेशम का धागा। अलग अलग जो है रेशम के जो है कीड़े होते हैं, कोई टसर होता है, मलबरी होता है, ईरी होता है। तो हमारे प्रदेश में मुख्यतः टसर कृमि यानी कि टसर के जो आपका कीड़ा है उससे रेशम का जो है आ, आ, आपका उत्पादन किया जाता है। इस टसर कृमि को मुख्यतः साजा और अर्जुनी के पौधे में इसका पालन किया जाता है। उपलब्ध हमारे प्रदेश में जो है रियायती दर दो रुपए प्रति स्वस्थ समूह अंडे यानी कि ये कीड़े का, और प्रति कृषक सौ स्वस्थ डिंब समूह प्रदान किया जाता है इस रेशम प्रभाग के द्वारा संचरित। हमारे प्रदेश के 28 जिलों में लगभग 400 27 टसर कोसा बीज केंद्र स्थापित है। ठीक, अगर हम इसके उत्पादन की बात करें, ककून उत्पादन की, तो 2020-21 में टसर ककून सात सौ बयालीस दशमलव शून्य चार लाख नग पालित और मलबरी ककून अंठावन हजार चार सौ अट्ठाईस किलोग्राम इसका उत्पादन हुआ। बस याद रखना ये आंकड़े, वैसे इससे ज्यादा प्रश्न आते नहीं है। छत्तीसगढ़ खादी एवं ग्रामोद्योग, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। छत्तीसगढ़ एक खादी एवं ग्रामोद्योग की स्थापना हुई वर्ष 2001 में, जिसका मुख्यालय है आपका रायपुर में। ग्रामीण अंचलों में खादी एवं ग्रामोद्योग की इकाइयों की स्थापना करना इसका मुख्य उद्देश्य है। प्रदेश में टोटल जो है आपके आठ खादी उत्पादन केंद्र स्थापित है, जबकि ग्रामोद्योग प्रक्षेत्र की बात करें, देखिए ये क्या है, उद्योग एवं खादी एवं ग्रामोद्योग की इकाई स्थापित करता है। अगर हम खादी उत्पादन केंद्र की बात करें तो टोटल आठ, और ग्रामोद्योग प्रक्षेत्र की बात करें यानी कि ऐसे क्षेत्र जहां पे ग्रामोद्योग स्थापित है वो है आपके तीन, दुर्ग, कोंडागांव और सुकमा जिले में आपका ग्रामोद्योग प्रक्षेत्र स्थापित है। ठीक, इसको बस याद रखना है, ठीक है। अब कुछ मिसलेनियस है, इसको याद रख लीजिएगा, कभी भी रैंडम क्वेश्चन बन सकता है कि प्रदेश के किस स्थान पर बांस कला केंद्र स्थापित है, तो ध्यान दीजिएगा पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्रामोद्योग शिल्प केंद्र जगदलपुर बस्तर में आपका बांस कला केंद्र मौजूद है, ठीक है। दूसरा कोसा वस्त्र उत्पादन क्षेत्र, हमारे प्रदेश में जांजगीर चांपा और रायगढ़ जिला जो है ये कोसा वस्त्र उत्पादन क्षेत्र के लिए काफी प्रसिद्ध है। सूती वस्त्र उत्पादन क्षेत्र की अगर हम बात करें तो रायपुर, दुर्ग, बिलासपुर, राजनांदगांव, महासमुंद, कवर्धा, धमतरी, अंबिकापुर, जगदलपुर, यहां पर जो है सूती वस्त्र का उत्पादन होता है, ठीक है। तो ये है आपके अध्याय दस उद्योग, इसमें फिलहाल इतना ही, ठीक है। जल्द ही आपके इकोनॉमिक सर्वे का अगला चैप्टर आप लोगों के लिए अपलोड किया जाएगा, थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा। और हाँ, जो भी वीडियो देख रहे हैं अगर उन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ थोड़ा सा समय निकाल करके सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक भी जरूर किया कीजिएगा। आज के लिए इतना ही। किसी प्रकार का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।